कर्मचारी पेंशन योजना एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के लाभार्थी कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन epfo के तहत एक उच्च स्तरीय समिति ने वेतन सीमा बढ़ाने का प्रस्ताव दिया है। EPS pension pension fund समिति ने कहा है कि वेतन सीमा मौजूदा पंद्रह हजार रुपये से बढ़ाकर इक्कीस हजार रुपये प्रति माह की जाए। कमेटी का कहना है कि सरकार इस पर विचार कर रही है और इसे पिछली तारीख से लागू किया जा सकता है। यदि कर्मचारी पेंशन योजना एम्प्लॉय पेंशन स्कीम का यह प्रस्ताव लागू होता है तो लगभग सात दशमलव पाँच लाख अतिरिक्त कर्मचारी लाभान्वित होंगे, क्योंकि उन्हें भी इस EPS pension pension fund योजना के तहत कवर किया जाएगा और 2014 में अंतिम संशोधित वेतन वृद्धि के लिए भी समायोजित किया जाएगा। इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार एक वरिष्ठ सरकारी अधिकारी ने कहा, अगर इस सुझाव को epfo के केंद्रीय न्यासी बोर्ड द्वारा स्वीकार कर लिया जाता है तो इससे उन नियोक्ताओं को राहत मिलेगी जो कोई भी अतिरिक्त वित्तीय बोझ उठाने को तैयार हैं। दरअसल नियोक्ताओं ने महामारी के कारण बिगड़ते बजट का हवाला देते हुए इस बढ़ोतरी की मांग की थी। अगर प्रस्ताव को मंजूरी मिल जाती है तो सरकारी खजाने को भी राहत मिलेगी, क्योंकि epfo की कर्मचारी पेंशन योजना एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के लिए फिलहाल केंद्र सरकार हर साल करीब 6,750 करोड़ रुपए का भुगतान करती है। आपको बता दें कि सरकार इस EPS pension pension fund योजना के लिए epfo अंशधारकों के कुल मूल वेतन का एक दशमलव एक छह प्रतिशत योगदान करती है। कर्मचारी पेंशन योजना एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के केंद्रीय न्यासी बोर्ड में शामिल के रघुनाथन ने कहा कि epfo के भीतर इस बात पर सहमति है कि epfo और ईएसआईसी दोनों के तहत सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए समान मानदंडों का पालन किया जाना चाहिए। दोनों EPS pension pension fund योजनाओं के तहत मानदंडों में अंतर श्रमिकों को उनके सामाजिक सुरक्षा लाभों से वंचित नहीं करना चाहिए। जब हम नौकरी शुरू करते हैं और ईपीएफ के सदस्य बनते हैं तो हम उसी समय EPS pension pension fund के सदस्य भी बन जाते हैं। कर्मचारी अपनी सैलरी का बारह फीसदी ईपीएफ में देता है। इतना ही पैसा उनकी कंपनी भी देती है, लेकिन उसका आठ दशमलव तीन तीन फीसदी हिस्सा भी EPS में जाता है। जैसा कि हमने ऊपर बताया कि मौजूदा समय में अधिकतम पेंशन योग्य वेतन केवल पंद्रह हजार रुपये है, यानी हर महीने कर्मचारी पेंशन योजना एम्प्लॉय पेंशन स्कीम में पेंशन का अधिकतम हिस्सा पंद्रह हजार का आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत बारह सौ पचास रुपये है। कर्मचारी के सेवानिवृत्त होने के बाद भी EPS pension pension fund की गणना के लिए अधिकतम वेतन पंद्रह हजार रुपये माना जाता है, जिसके अनुसार कर्मचारी कर्मचारी पेंशन योजना एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के तहत अधिकतम सात हजार पाँच सौ रुपये पेंशन प्राप्त कर सकता है। एक बात ध्यान देने वाली है कि अगर आपने एक सितंबर 2014 से पहले EPS pension pension fund में योगदान देना शुरू किया है तो आपके लिए पेंशन अंशदान के लिए मासिक वेतन की अधिकतम सीमा छह हज़ार पाँच सौ रुपये होगी। यदि आप 1 सितंबर 2014 के बाद कर्मचारी पेंशन योजना एम्प्लॉय पेंशन स्कीम में शामिल हुए हैं तो अधिकतम वेतन सीमा पंद्रह हजार होगी। अब देखिए कैसे बनती है पेंशन। मान लीजिए किसी कर्मचारी की सैलरी, बेसिक सैलरी और डीए बीस हजार रुपये है। बदले हुए पेंशन फॉर्मूले के मुताबिक उनकी पेंशन सात हज़ार पाँच सौ रुपये की जगह बढ़कर आठ हज़ार पाँच सौ इकहत्तर रुपये हो जाएगी। EPS pension pension fund calculation का formula monthly pension pensionable salary x EPS contribution check किया जा सकता है। इस तरह कर्मचारी पेंशन योजना एम्प्लॉय पेंशन स्कीम में सीधे पेंशन में तीन सौ फीसदी का उछाल आ सकता है।